चीन से तनाओं के बीच मोदी सरकार का बड़ा फैंसला पपजी समेट 180 चीनी मोबाइल एप्स पर लगाया बैंप चीन के साथ जारी सीमा युवात के बीच मोदी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है इस फैसले के तहस सरकार ने 108 चीनी मोबाइल एप्स को बैन कर दिया है इसमें भारती युवाओं में सबसे ज़्यादा प्रशिद पबजी भी शामिल है पिछले दिनों जब सरकार ने 99 चीनी एप्स पर बैन लगाया था उस वक्त खबरे चली थी कि पबजी भी बैन किया जा सकता है जिसे आज सरकार ने अमनी जामा पहना दिया है बता दे कि जब से भारत और चीन के सैनकों के बीच गलवान में जड़ब हुई है तबी से भारत सरकार एक के बाद एक सक्त कदम उठाती जा रही है और चीन को सबक सिखा रही है ब्यूर रिपोर्ट टीवीवन इंडिया